इनके बड़े बड़े नेता दिल्ली से यहां आ रहे हैं, प्रधान मंत्री जी आ रहे हैं, ग्रिव मंत्री जी आ रहे हैं, दूसरे प्रदेशों के मुख्य मंत्री जी आ रहे हैं लेकिन बिचारों की परिस्थिती देखिए यहां आते हैं आपकी समस्याओं को के बारे में बोलने की हिम्मत नहीं कर सकते क्योंकि बात करेंगे तो कहेंगे क्या अगर महिलाओं की बात करनी है नौजवानों की बात करनी है विकास की प्रगती के बाद करनी है तो कहेंगे क्या तो ये कोशिश कर रहे हैं कि ये चुनाओ आपकी समस्यां उस पे ना लड़ा जाए आपकी जो संघर्ष है आपकी मेहनत है आपकी इच्छाएं है आपका भविश्या इस पे ना लड़ा जाए तो बड़ी अजीब बात है पिछले दो तीन दिनों से मैं देख रही हूँ मैंने तो बहुत प्रधान मंत्री देखे हैं इंदरा जी को देखा गोली खाई उन्होंने इस देश के लिए राजीव गांधी को देखा शहीद हुए इस देश के लिए नर्सिमराओ जी को देखा मनमोहन सिंग जी को देखा महनत कलते हुए दिन रात को इस देश के लिए लेकिन मैंने पहला ऐसा प्रधान मंत्री देखा है बेहनों और भाईयों पहला देखा है जो आपके सामने आकर रोता है कि मुझे गाली लग रही है मुझे गाली दे रहे है आपके दुख सुनने के बजाए अपना दुख़ा आपको सुनाते है और किसी ने उनके ओफिस में बैच कर एक लिस्ट बनाई है अरे आपके दुखों की लिस्ट नहीं है वो वो आपकी समस्याओं की लिस्ट नहीं है वो यह लिस्ट नहीं है कि किसानों की क्या समस्याओं है हमें क्या करना वो यह लिस्ट है कि मोदी जी को कितनी बार किसने गाली दी है कमसे कम एक पन्ने पे फिट तो आ रही है अगर मेरे परिवार को जो गालियां दी है लोगों ने हम लिस्ट बनाना शुरू करें तो हम किताब पे किताब पे किताब छपा लेंगे यूर बाइदित नोड़िदा लिस्ट माड़ो दादरा वंद पेज कुड़ा फुला गुदिला आदरा नम गांधी परिवार्द मेले यूर बाइदित नोड़िदा वंद पुस्तक गड़ान परिवार्ष्ट नहू बरिए हेडवाष्ट लू साइद्वादा हिम्मत करो मोदी जी मेरे भाई से सिखो दैर माडरी मोदी जी और नन्न रावल गांधी और इंदे तिलकोट न्यू मेरा भाई कहता है गाली क्या मैं गोली खाऊंगा इस देश के लिए नन्न तम्मा अन्न एतने इस देश चलोई गाली अस्टेला गोली